दोस्तों जब हम DreamLeon application में कुछ पैसे जीत जाते हैं तो उन जीते हुए पैसे को अपने bank account में transfer करने के लिए सबसे पहले हमें DreamLeon application के account की full KYC करनी होती है जिसके लिए सबसे पहले हमें अपने pen card, अधार card और उसके बाद में bank account को link करना होता है तो जो सबसे पहला step होता है pen card को link करना उसी में ही बहुत सारी user ये गलती कर देते हैं और उसी गलती के कारण DreamLeon application के account से उनका जो pen card है वो reject कर दे जता है यानि कि link नहीं होता है तो दोसो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि pen card को link करते समय आप क्या गलतीया करते हैं और क्या गलतीया आपको नहीं करना है और किस तरह से successful हम अपने pen card को DreamLeon application से link कर सकते हैं सारी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को दोसों वीडियो को शुरू करते हैं मगर उससे पहले मैं आपको एक important news देना चाहूँगा और वो यह है कि मैंने fantasy से related एक नया separate YouTube channel create किया है जिसका नाम है fantasy fire zone और यह रहा यह YouTube channel और इस YouTube channel का link मने आपको वीडियो के description में भी provide करा दिया है तो जाइए जल्दी से click करके channel को subscribe कर लिजे क्योंकि fantasy से related बहुत सारी वीडियो आपको उसी YouTube channel पे मिलने वाली है और इस साल का ज़र दोस्तों यहाँ पे IPL होने वाला है उसके अंदर आपको काफी धमाल कमाल के offers भी उसी channel पे आपको मिलने वाले है तो अगर आप fantasy में interested है जाइए जल्दी से उस channel को subscribe करके जल्दी से 1000 subscriber complete करा दीजे तो चलिए दोस्तों अब हम बारते हैं आगे तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक Dreamleven account दिखाने वाला हूँ जिसका pen card reject हो गया है लिंक नहीं हो रहा है और साथ ही साथ कैसे link करना है यह भी मैं आपको इस video में दिखाने वाला हूँ तो बने रहेगा हमारे साथ इस video में तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पे Dreamleven application को open कर लेता हूँ open करने के बाद में उपर यूपर profile का icon है जिसके उपर मैंने click कर दिया है इसके बाद में नीचे my balance का option है जिसके पर मैंने click कर दिया है अब देखिए यहाँ पे नीचे option है verify to withdraw का अब जैसे ही मैं इस option पे click करता हूँ तो सारी information यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलती है जैसे कि हमारा mobile number, email id, pen number अब देखिए यहाँ पे जो pen number है वो rejected लिखा हुआ आ रहा है देखिए यहाँ पे इसके उपर मैं click कर देता हूँ और click करने के बाद में उपर उपर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है verification field अब यह जो verification field है वो क्यों हुआ है आखिर आप क्या गलती करते हैं जिसके कारण आपका जो verification है वो failed हो जाता है तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ तो दोसर ड्रीमलेवन application की full KYC करने के लिए हमें अपने pen card को link करना ज़रूरी होता है और pen card को link करने के लिए हमें pen card की जो detail है उसे enter करना होता है मगर कुछ user in value detail को enter कर देते हैं चाहे वो उनका name हो या फिर date of birth को mistake कर देते हैं या फिर उनका pen number है वो सही से enter नहीं करते हैं या फिर दोसो जब हम pen card की photo को click करके upload करते हैं तो जो photo होती है उसके उपर आपकी जो detail है वो blur रहती है यानि कि साफ साफ आपका name, date of birth या फिर pen number वगरे नहीं दिखता है तो ऐसे में आपका pen card है वो reject कर दिया जाता है तो make sure दोसो जब भी आप Rebellion application से अपने pen card को link करने के लिए जाते हैं तो ये बाते आपको ध्यान में रखनी है चोकि मैंने आपको बताई है यानि कि आपका जो name है जो pen card के उपर आपका full name है same to same वहाँ पे वही enter करना है date of birth भी आपको same to same करना है और जो pen number होता है वो भी आपको accurate वहाँ पे enter करना होता है और mobile से एकदम clear photo आपको click करके वहाँ पे upload करना होता है जिसके अंदर आपकी जो detail है वो साफ साफ दिखे इसके बाद में दोस्तों 100% आपका जो pen card है वो link हो जाएगा reject होने का तो कोई chance ही नहीं रहेगा तो जिसके दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यह जो dreamlion account है उसके अंदर जो pen verification है वो felt हो चुका है अब दोस्तों यहाँ पे pen verification felt क्यों हुआ है यह आप यहाँ पे देख सकते हैं पहले ही यहाँ पे आप देख सकते हैं name में क्या डला है crazy team तो यहां पे आपको इस तरह का name नहीं डालना है आपके pen card के उपर जो आपका name mention है same to same वहाँ पे इसे enter करना होता है और आपका pen number है वो भी यहां पे आपको एकदम correct enter करना होता है इसके बाद मैं देखी यहां पे जो date of birth है वो आज की नहीं डालनी है आपको जो pen card के उपर mention है वो डालनी है तो यहां पे चलिए मैं सारी detail को एकदम से correct कर लेता हूँ पर आप दोसों यहां पे जो pen card की detail है उसे मैंने correct कर लिया है जैसे कि उपर आप देख सकते हैं पहला था crazy team यहां पे मैंने मुक्य सलावट कर दिया है उसके बाद में यहां पे नीचे है pen number और date of birth वगरे सारी जो pen card के उपर mention है वो यहां मैंने enter कर दिया है इसके बाद मुझो सो next option आता है हमें pen card की photo को upload करना तो चलिए यहां पे नीचे हमें option मिलता है upload pen proof का जिसके उपर मैंने click कर दिया है क्लिक करने के बाद मुझो सो यहां पे मैंने pen card की जो photo है उसे gallery में save करके रखा हुआ है तो चलिए यहां पे upload from gallery का option है इसके उपर मैंने click कर दिया है और click करने के बाद में यहां पे जो photo है मैंने उसे attach कर दिया है done कर दिया है इसके बाद में है submit detail का option अब देखें यहां पे मैंने click कर दिया है बस आपको इतना सा ही काम करना होता है और हमारा जो pen verification की जो process है वो अभी जा चुकी है processing में यानि कि हमें कुछ समय लगने वाला है pen card को link करने के लिए लगबक दोस्तों यहां पे mention किया हुआ है कि यहां पे कम से कम आपको एक दिन लगते हैं मगर ऐसा नहीं होता है 10 से 15 मिनट के अंदर अंदर आपको pen card है वो dreamleon account से link हो जाता है और अगर reject होता है तो वो भी आपको पता चल जाएगा तो चलिए दोस्तों यहां पे जब तक link होता है मैं थोड़ा सा इंतिजार कर लेता हूँ So finally दोस्तों dreamleon application से pen card है वो link हो चुका है चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ तो इसके लिए फिर से मैं अपने mobile phone में dreamleon application को open कर लेता हूँ open करने के बाद में उपर उपर है profile का icon जिसके उपर मैंने click कर दिया है इसके बाद में नीचे my balance के option पे मैंने click कर दिया है इसके बाद में देखी यहाँ पे verify withdraw का option है जिसके पर मैं click करता हूँ और click करते ही यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले यहाँ पे देखे rejected दिखा रहा था मगर अब यहाँ पे हमारा जो pen card है वो successfully verified हो चुका है तो इस तरह से अगर आप अपने pen card को link करना चाते हैं तो link कर सकते हैं कैसे करना है सारी जानकारी मैंने आपको इस video में दे दी है और साथ ही साथ जिल लोगों का pen card reject हो चुका है तो वो इन बातों का जरूर से ध्यान रखे जो pen card के उपर detail आपकी mention है बस वही detail को आपको यहाँ पे fill up करना होता है ना कि कोई आप अपनी तरफ से कोई भी invalid यहाँ पे detail आप enter करेंगे तो आपको यह pen card है वो 100% reject होगा तो make sure pen card को link करते से इन बातों का आपको जरूर से ध्यान रखना है तो दोस्तों यह थी आज की वीडियो जिसके दिर मैंने आपको बताया है कि जिन लोगों का pen card reject हो रहा है तो क्यों हो रहा है और कैसे आपको उसे link करना है पूरी जानकारी complete process लाइव इस वीडियो मैंने आपको दिखाया भी है उमीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो इचले पर लाइक कर दीजेगा और अगर आपको फिर भी कहें कोई दिक्कत आती है कुछ पूछना है कमेंट बॉक्स है कमेंट करके पूछ सकते हैं मैं reply जरूर करूँगा मगर चैनल को भी subscribe करके जरूर से bell notification को तो all पर set कर लिजीगा क्योंकि ऐसे informative वीडियो जब भी हमारी YouTube क्याल पे upload होगी तो आपको फिर नोडिपिकेशन मिल जाएगी और जाते जाते हैं एक बार फिट से मैं आपसे कहना चाहूँगा कि fantasy से related में एक नया safety YouTube क्याल मनाया है जिसका नाम है fantasy file zone जलती से subscribe पर लिजे 1000 subscriber का criteria पूरा कर दिजे